यहाँ तेईस नवंबर 1542 को हुआ था। क्लियर? अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। सिंचाई कर किसने लगाया? अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज शाह तुगलक, इल्तुतमिश और मोहम्मद बिन तुगलक। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका बी, फिरोज शाह तुगलक। सिंचाई कर सल्तनत काल में फिरोज शाह तुगलक द्वारा लगाया गया और यह संपूर्ण उपज का एक बटे दस भाग होता था। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। शाहजहां का बचपन का नाम क्या था? A Salim, B Khusro, C Khurram और डी मुराद। तो दोस्तों यहाँ पर पांचवे का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा शाहजहां का बचपन का नाम क्या था? खुर्रम था। उसकी माता एक राजपूत जगत गोसाई मोटा राज उदय सिंह की पुत्री थी। क्लियर? और शाहजहां का जन्म 6 जनवरी पंद्रह सौ बानवे में लाहौर में हुआ था और इसका जो शासनकाल था 1627 से यहाँ पर सोलह सौ अट्ठावन तक। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। बौद्ध धर्म का चौथा सत्य क्या है? दुख समुदाय, दुख, दुख निरोध और दुख निरोधी गामिनी प्रतिपदा। तो दोस्तों यहाँ पर सिक्स का जो सही आंसर होगा वो आपका हो जाएगा डी, दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। तो दोस्तों बौद्ध धर्म के चार आर्य सत्य में प्रथम स्थान पर दुख, फिर क्रमशः है दुख समुदाय, फिर दुख निरोध, उसके बाद है दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। भगवान बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? A Sarnath, B Vaishali, C Uruvela, D है लुम्बिनी। तो दोस्तों यहाँ पर भगवान बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ ऋषिपत्तनम में दिया था, जिसमें पांच ब्राह्मण सम्मिलित थे। तो दोस्तों सारनाथ को और किस नाम से जानते हैं? ऋषिपत्तनम के नाम से। क्लियर? अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, जैन धर्म में कुल कितने तीर्थंकर थे? ए पच्चीस, बी चौबीस, सी दस और डी है पाँच। तो दोस्तों जैन धर्म में चार आर्य सत्य थे, जिसमें सत्य, अहिंसा, अस्तेय व अपरिग्रह है और पांचवा आर्य सत्य ब्रह्मचर्य को स्वामी महावीर द्वारा जोड़ा गया था और इन्हीं इन सभी में अहिंसा पर सर्वाधिक जोर दिया गया था। और इसमें क्वेश्चन क्या दिया कि जैन धर्म में कुल कितने तीर्थंकर थे? तो ये थे चौबीस। क्लियर? अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। पांच सत्यों में से जैन धर्म ने सबसे ज्यादा जोर किस पर दिया? सत्य, अहिंसा, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य में से किस पे सबसे ज्यादा जोर दिया गया है?
वो आपका है बी अहिंसा पर। इसके पहले हमने बताया कि पांचों कौन कौन से थे। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। पांचवा ब्रिक्स सम्मेलन कहाँ हुआ? डरबन, दक्षिण अफ्रीका, नई दिल्ली, भारत, ब्रासीलिया, ब्राजील, येकातेरिनबर्ग, रूस। तो दोस्तों यहाँ पर टेन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका पांचवा ब्रिक्स सम्मेलन 2013 में डरबन में आयोजित किया गया था और इसके अलावा आयोजन ब्राज़ील में किया जाना है। तो दोस्तों ये उस समय के करंट के क्वेश्चन है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। छब्बीस जनवरी 2013 को भारतीय गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि किस देश के थे? A America, B Mauritius, C Bhutan और डी बांग्लादेश। तो दोस्तों ये भी उस समय का क्वेश्चन था करंट का। तो ये उस समय जो मुख्य अतिथि थे वो भूटान देश के थे। हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की संकल्पना किस देश के संविधान पर आधारित है? A France, B Japan, C Ireland और डी है ब्रिटेन। तो दोस्तों ट्वेल्व का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका नीति निर्देशक तत्व लिए गए हैं आपके आयरलैंड से, ट्वेल्व का सी। और इसी तरह से अगर हम बात करें गणतंत्रात्मक शासन पद्धति की तो वो फ्रांस से लिया गया है। और विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान से ली गई है। संस्थात्मक शासन प्रणाली, एकल नागरिकता, विधि निर्माण प्रक्रिया, ये सब ब्रिटेन से ली गई है। और अगर हम बात करें आयरलैंड से तो आयरलैंड से आपका नीति निर्देशक तत्व लिए गए हैं और साथ ही आपातकालीन उपबंध, राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल की व्यवस्था, ये सारी चीज़ें आपके आयरलैंड से ली गई हैं। क्लियर? अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। भारतीय संविधान की अस्पृश्यता उन्मूलन से संबंधित अनुच्छेद है, अनुच्छेद सत्रह, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद चौदह। तो दोस्तों यहाँ पर जो सही आंसर होगा थर्टीन का वो आपका हो जाएगा ए, अनुच्छेद सत्रह। क्लियर? अस्पृश्यता का अंत होता है। और यहाँ पर आपको देखिए दिए अनुच्छेद चौदह, पंद्रह, सोलह भी। तो दोस्तों अनुच्छेद चौदह विधि के समक्ष समानता, अनुच्छेद पंद्रह धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्मस्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध। और अनुच्छेद सिक्सटीन में है लोक नियोजन में अवसर की क्षमता, जो भी लोक नियोजन होंगे उसमें अवसर की क्षमता दी जाएगी। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। कौन से ग्रह का कोई उपग्रह नहीं है? शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति। तो दोस्तों फोर्टीन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ए, बुध और शुक्र दोनों ग्रहों के उपग्रह नहीं है। पृथ्वी का एक उपग्रह मंगल के दो उपग्रह फोबोस और डीमोस तथा बृहस्पति और सौरमंडल सौरमंडल में सर्वाधिक उपग्रह हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आ, केवल शुक्र दिया गया है, बुध नहीं दिया गया। तो बुध और शुक्र ये जान लीजिए कि दोनों के ही कोई उपग्रह नहीं है। और आपको पता है कि पृथ्वी का एक उपग्रह कौन सा है, चंद्रमा है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ। निम्न में से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? गंगा, गंडक, सोन और कोसी। तो दोस्तों फिफ्टीन का जो सही आंसर होगा वो आपका हो जाएगा डी, कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। ये कोसी नदी अपने मार्ग परिवर्तन के कारण बिहार में तबाही लाती है, जिसके कारण इसे बिहार का शोक कहा जाता है। क्लियर। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सूरत किस नदी के तट पर स्थित है? नर्मदा, ताप्ती, सोन और यहाँ पर देखिए नर्मदा, तापी, सोन और कावेरी। तो दोस्तों सिक्सटीन का जो सही आंसर होगा, सूरत किस नदी के तट पर स्थित है? तो सूरत यहाँ पर हम देखेंगे गुजरात, तापी नदी के किनारे स्थित है। सूरत है कहाँ पे? गुजरात में, और ये तापी नदी के किनारे स्थित है। तो इसमें बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, पृथ्वी से सूर्य की दूरी कितनी है? सोलह दशमलव नौ आठ करोड़ किलोमीटर, चौदह दशमलव नौ आठ करोड़ किलोमीटर, अठारह दशमलव जीरो छः करोड़ किलोमीटर और बारह दशमलव नौ आठ करोड़ किलोमीटर। तो दोस्तों यहाँ पर सेवनटीन का जो सही आंसर होगा वो आपका सही हो जाएगा, यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही होगा, चौदह दशमलव नौ आठ करोड़ किलोमीटर। पृथ्वी से सूर्य की दूरी कितनी है? अब हम देखते हैं दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन देखिए आ गया। गुलरुखी के नाम से कौन सा शासक कविता लिखता था? तो अलाउद्दीन खिलजी, बहलोल लोदी, सिकंदर लोदी, मोहम्मद बिन तुगलक। तो दोस्तों 18 का जो सही आंसर होगा, गुलरुखी सिकंदर लोदी के का उपनाम था और इसी नाम से वह कविताएँ लिखता था। क्लियर। तो ये आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। गुलरुख, एक तरह से आपके दो क्वेश्चन तैयार हुए कि सिकंदर लोदी जो था उसका उपनाम क्या था? गुलरुखी, और उसी नाम से वो क्या करता था? कविताएँ लिखता था। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, खालसा की स्थापना किसने की? गुरु गोविंद सिंह, गुरु रामदास, गुरु नानक देव और गुरु अर्जुन देव। तो दोस्तों यहाँ पर नाइनटीन का जो सही आंसर होगा, खालसा पंथ की स्थापना सिख धर्म के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह ने की थी। तो इसमें आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा।
अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ। नई शिक्षा नीति कब लागू की गई? सन उन्नीस सौ छियासी, सन उन्नीस सौ बानवे में, सन उन्नीस सौ नवासी और सन उन्नीस सौ पंचानवे में। तो दोस्तों नई शिक्षा नीति लागू की गई थी भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ बानवे में। तो इसमें आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं, मानव विकास मानव विकास सूचकांक कौन जारी करता है? W E F U N D P और ए एफ ए ओ और है यहाँ पर U N C T A D. तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें मानव विकास सूचकांक कौन जारी करता है? वो जारी करता है आपका यू एन डी पी. कौन जारी करता है? U N D P. यहाँ पर हम देखेंगे यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। तो यहाँ पर राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा यूएनडीपी द्वारा जारी किया जाता है ये मानव विकास सूचकांक, जिसमें प्रति व्यक्ति आय, जीवन प्रत्याशा तथा शिक्षा को सम्मिलित किया जाता है। क्लियर? तो आपका ये बी ऑप्शन सही होगा। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ। डब्ल्यू टी ओ की स्थापना कब हुई? सन उन्नीस सौ पैंतालीस में, सन उन्नीस सौ अड़तालीस में, सन उन्नीस सौ चौरानवे में, सन उन्नीस सौ पंचानवे में। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे W T O world trade organisation जिसे हम कहते हैं, तो इसकी स्थापना आपकी हुई थी विश्व व्यापार संगठन हिंदी में इसे कहते हैं, जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को की गई थी। क्लियर? तो आपका ये ऑप्शन सही होगा D. Question number twenty three, Babbar शेरों का अभ्यारण्य है काजीरंगा, गिर, केवलादेव और मानस। तो दोस्तों ट्वेंटी थ्री का जो सही आंसर होगा बब्बर शेरों का अभ्यारण्य गुजरात के गिर राष्ट्रीय अभ्यारण्य में बनाया गया है। तो यही ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखते हैं, फिलीपींस में आए प्रचंड चक्रवातीय तूफान का नाम क्या है? खनून, नीलम, ईमान और वोफा। तो दोस्तों ये उस समय के करंट का क्वेश्चन था, तो एक बार देख भी लेते हैं। ये आपका ऑप्शन सही होगा डी, वोफा। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, भारत में पेट्रोलियम का सबसे बड़ा स्थान कौन सा है? कच्छ की खाड़ी, गंगा यमुना बेसिन, सी खंबात की खाड़ी, डी है आपका मुंबई हाई। तो दोस्तों भारत में पेट्रोलियम का सबसे बड़ा स्थान कौन सा है? वो आपका मुंबई हाई भारत में पेट्रोलियम का सबसे बड़ा स्थान है। इसमें आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, भ्रष्टाचार में सबसे ऊपर कौन सा देश है? सोमालिया, श्रीलंका, अमेरिका और भारत। तो दोस्तों ट्वेंटी सिक्स का जो सही आंसर होगा वो आपका हो जाए, ये भी उस समय के करंट का क्वेश्चन था। ट्वेंटी सेवन देखते हैं, भारत राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्षा कौन है? शैलजा कुमारी, स्मिता सिंह, ममता शर्मा, नंदिता दास। तो दोस्तों ये भी उस समय के करंट का क्वेश्चन, महिला आयोग की अध्यक्षा कौन है? तो दोस्तों हमें कमेंट करके बताइएगा कि वर्तमान महिला आयोग की अध्यक्षा कौन है, अध्यक्ष कौन है। तो दोस्तों ये वाला आपका हम छोड़ रहे हैं क्वेश्चन, इसका आंसर आप खुद बताइएगा। ट्वेंटी सेवन का उस समय की जो महिला आयोग की अध्यक्ष थी वो थी आपकी ममता शर्मा, लेकिन आपकी करंट महिला आयोग के अध्यक्ष कौन है ये आप हमें कमेंट करके बताएंगे। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, दो हज़ार बारह में किस महिला खिलाड़ी ने बैडमिंटन में सबसे ज़्यादा खिताब जीते थे? साइना नेहवाल, सामिनी कुमारी, मनिका बत्रा और सानिया मिर्जा। तो दोस्तों ट्वेंटी एट का जो सही आंसर होगा वो आपका हो जाएगा 2012 में सबसे ज़्यादा खिताब जीतने वाली जो महिला थी वो थी साइना नेहवाल। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन के सितार का आविष्कार किसने किया था? लतीफ़ खां, अमीर खुसरो, जाकिर हुसैन, पंडित रविशंकर। तो दोस्तों ट्वेंटी नाइन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका बी, भारतीय वीणा और तंबूरा को मिलाकर सितार का आविष्कार अमीर खुसरो द्वारा किया गया। तो दोस्तों क्या क्या वीणा और तंबूरे को मिलाकर सितार का आविष्कार किया गया था और किसके द्वारा किया गया था? अमीर खुसरो के द्वारा। कौन सी ठंडी जलधारा है? गल्फ स्ट्रीम, कनारी धारा और मोजाम्बिक धारा और अंगुलहास धारा। तो दोस्तों यहाँ पर थर्टी क्वेश्चन का जो बी ऑप्शन आपका सही होगा, कनारी धारा। अभी आपको यहाँ पर लैब्राडोर, कनारी, फाकलैंड, बेंगुएला और कैलिफोर्निया की धाराएं ठंडी समुद्री जलधाराएं हैं, और जबकि गल्फ स्ट्रीम, मोजाम्बिक, अंगुलहास, क्यूरेसियो, पूर्वी ऑस्ट्रेलिया तथा उत्तरी विषुवत एवं दक्षिणी विषुवत गर्म जलधाराएं हैं। तो क्लियर हो गया, कनारी क्या ठंडी जलधारा, बाकी इसमें जो गल्फ स्ट्रीम, मोजाम्बिक और अंगुलहास दिया हुआ है ये गर्म जलधाराएं हैं। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की तरफ। ईस्ट की नीतियों से कौन सा प्रधानमंत्री सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ? H D Deve Gowda, Atal Bihari Vajpayee, Indra Kumar Gujral, Manmohan Singh. तो दोस्तों थर्टी वन का सही आंसर होगा यहाँ पे सी। हम देखते हैं थर्टी टू, ड्रिप सिंचाई किस राज्य में की जाती है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान। तो दोस्तों यहाँ पर भारत का सबसे बड़ा साक्षर प्रदेश क्या है? केरल है। तो जबकि भारत की औसत साक्षरता चौहत्तर परसेंट। यहाँ पर हम देखें जो केरल राज्य है उसकी जो साक्षरता चौरानवे परसेंट है और अगर हम बात करें भारत के औसत साक्षरता की तो वो चौहत्तर प्रतिशत है। केवल यहाँ पर हम देखें केंद्र शासित प्रदेशों में लक्षद्वीप सर्वाधिक साक्षर है। तो यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन ये था कि थर्टी टू नंबर की ड्रिप सिंचाई किस राज्य में की जाती है? तो दोस्तों थर्टी टू का जो सही आंसर होगा वो आपका हो जाएगा ड्रिप सिंचाई आपकी की जाती है राजस्थान में। और भारत का सबसे बड़ा साक्षर प्रदेश कौन सा होगा? वो हो जाएगा आपका केरल। ये तो बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। हम देखते हैं किसी मनुष्य के शरीर का तापमान होता है 98 पॉइंट फ़ारेनहाइट डिग्री फ़ारेनहाइट है यहाँ पे 98 डिग्री सेंटीग्रेड, नाइन सिक्सटी एट degree Fahrenheit और 66 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो दोस्तों यहाँ पर जो किसी मनुष्य के शरीर का तापमान होता है वो आप सबको पता ही है कि 98 फ़ारेनहाइट होता है और अगर हम डिग्री की बात करें तो 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। क्लियर? तो यहाँ पे हम ऑप्शन में जो दिया है उस पर टिक लगा लेते हैं। अब हम देखते हैं यहाँ पर N C E R T का पूरा नाम क्या है? N C E R T, National Council of Education Research and Training, National Council of Education Reader and Training, National Committee of Educational Reader and Training, National Council of Economical Research and Training. तो दोस्तों थर्टी फाइव का जो सही आंसर होगा वो आपका हो जाएगा A, National Council of Education Research and Training. अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर। तो दोस्तों थर्टी सिक्स का आपको आंसर पता ही होगा कि थर्टी सिक्स में भारत का बिस्मार्क आपको कहा जाता है यहाँ पे सरदार वल्लभ भाई पटेल को। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, सबसे बड़ा महासागर हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर, प्रशांत महासागर और आर्कटिक महासागर। तो दोस्तों थर्टी सेवन का जो सही आंसर होगा वो आपको पता ही है कि सबसे बड़ा महासागर कौन सा है, वो आपका है प्रशांत महासागर। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पे। अंधेरा कृति, अंधेरा किसकी कृति है? अखिलेश अग्निहोत्री और जयप्रकाश और अनुज। तो दोस्तों थर्टी एट का जो सही आंसर होगा वो आपका हो जाएगा ए। यहाँ पे थर्टी नाइन देखते हैं, भारत में हरित क्रांति के पितामह कौन है? Norman Borlaug, M S Swaminathan, R K Narasimhan और वर्गीज कुरियन। तो दोस्तों थर्टी नाइन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका बी, एम एस स्वामीनाथन।
हरित क्रांति शब्द का उल्लेख प्रोफेसर विलियम गाद द्वारा किया गया। हरित क्रांति की शुरुआत मैक्सिको में गेहूँ की बौनी एवं अत्यधिक उत्पादन क्षमता वाली प्रजाति के साथ हुई और इसका श्रेय नॉर्मन बोरलाग को जाता है, लेकिन भारत में हरित क्रांति के जन्मदाता प्रोफेसर एम एस स्वामीनाथन हैं। क्लियर? अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी, राष्ट्रीय खेल दिवस किस ना, किस दिन मनाया जाता है? उनतीस अगस्त, पाँच सितंबर, ग्यारह जुलाई, पाँच अगस्त। तो दोस्तों यहाँ पे आपको फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, हॉकी के जादूगर ध्यानचंद जी की स्मृति में उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो हॉकी के जादूगर कौन है? Major major Dhyanchand. Clear? Question number forty one देखते हैं, किताब उल हिंद के लेखक कौन है? अमीर खुसरो, मिनहाज उस सिराज और अलबरूनी और जियाउद्दीन बरनी। तो दोस्तों फोर्टी वन का जो सही आंसर होगा वो आपका हो जाएगा सी, अलबरूनी। किताबुल हिंद के लेखक कौन है? अलबरूनी है। ग्यारहवीं शताब्दी में महमूद गजनवी के साथ इतिहास, यहाँ पर है इतिहासकार अलबरूनी भारत आया था और इसी काल के दौरान भारत के संबंध में किताब उल हिंद की रचना की थी इसने। क्लियर? भारतीय जो भी उस समय की व्यवस्था थी उसको देखकर ही इसने रचना की थी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, जावा मानव संबंधित हैं काकेसायड प्रजाति से, मंगोलायड प्रजाति से, निग्रोयड प्रजाति से और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों फोर्टी टू का जो सही आंसर होगा जावा मानव संबंधित है मंगोलियाड प्रजाति से। क्लियर? यानी कि बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, अनेकांतवाद किस धर्म से संबंधित है? जैन धर्म, बौद्ध धर्म, ब्राह्मण धर्म और मुस्लिम धर्म। तो दोस्तों फोर्टी थ्री का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका, वो आपका ए ऑप्शन सही होगा कि अनेकांतवाद आपका स्यादवाद भी जिसे कहते हैं जैन धर्म के सिद्धांतों में प्रमुख है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, अर्जुन पुरस्कार किससे संबंधित है? चलचित्र, खेलकूद, साहित्य, चित्रकला। तो दोस्तों यहाँ पर फोर्टी फोर है, अर्जुन पुरस्कार संबंधित है खेलकूद से। इसके अलावा हम देखते हैं राजीव गांधी खेल रत्न अर्जुन द्रोणाचार्य पुरस्कार खेलकूद से संबंधित है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, तारीख फिरोजशाही किसकी रचना? जियाउद्दीन बर्नी, अमीर खुसरो, अहमद सरहिंदी और फिरोज शाह तुगलक। तो दोस्तों फोर्टी फाइव का जो सही आंसर होगा यहाँ पर आपका होगा ए आंसर सही। जियाउद्दीन बर्नी द्वारा लिखित किताब का पूरा नाम तारीख फिरोजशाही एवं फतवा ए जहांदारी है, जबकि मात्र तारीख फिरोजशाही शम्स सिराज अफीक की है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? सिकंदर लोधी, महमूद लोधी, इब्राहिम लोधी, बहलोल लोधी। तो दोस्तों फोर्टी सिक्स का जो सही आंसर होगा, लोधी वंश का अंतिम शासक पूछा जा रहा है, वो हो जाएगा आपका फोर्टी सिक्स का सी, इब्राहिम लोधी। इसमें आपकी एक सबसे प्रचलित युद्ध है, इसमें तभी इसका अंत होता है लोधी वंश का। तो यहाँ पर हम देखें लोधी वंश जो कि चौदह से इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी का अंतिम शासक इसका था इब्राहिम लोधी था, जिसने बाबर से युद्ध में पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत के युद्ध में पराजय हासिल की, एक तरह से पराजित हुआ। और इस तरह से इब्राहिम लोदी यहाँ पर पराजित होने के बाद लोधी वंश का अंत हो जाता है और यहाँ पर बाबर की विजय होती है। तो उसके बाद होता है मुगल वंश की नींव पड़ती है, क्लियर, यानी कि मुगल वंश की स्थापना हो जाती है लोधी वंश के अंत के बाद 1526 ईस्वी में। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर, यहाँ पर अब टिक लगा लेते हैं सी, इब्राहिम लोधी। फोर्टी सेवन है, दीन इलाही की स्थापना किसने की थी? शाहजहां, हुमायूं, औरंगजेब और अकबर। तो दोस्तों ये तो आप सबको पता होगा कि दीन इलाही अकबर के द्वारा चलाया गया एक धर्म था जो आपका, और इसको अगर स्वीकार करने वाले प्रथम हिंदू राजा की बात की जाए तो वो था बीरबल, क्लियर। अब यहाँ पे तो आपको केवल यही बताना है कि दीन इलाही की स्थापना किसने की, तो अकबर ने। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, टीपू सुल्तान के पिता का नाम क्या था? हैदर अली, अली मुराद, हैदर शेख और चिक्का कृष्णराज। तो दोस्तों फोर्टी एट का जो सही आंसर होगा, टीपू सुल्तान के पिता का नाम हैदर अली था। ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। और हैदर अली ने कालांतर में मैसूर में स्वतंत्र स्वतंत्र सत्ता स्थापित कर ली थी।
अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, धारा की इकाई क्या है? केल्विन, एम्पियर, ओम और कूलाम। तो दोस्तों धारा की जो इकाई होती है वो आपकी होती है एम्पियर। धारा की इकाई क्या होती है? वो होती है आपकी एम्पियर। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, कंप्यूटर की मेमोरी मापी जाती है एम बी में, एच बी में, सी बी में और डी बी में। तो दोस्तों यहाँ पर फिफ्टी का जो सही आंसर होगा, कंप्यूटर की मेमोरी मापी जाती है एम बी में। क्लियर, मेगाबाइट जिसे हम कहते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे हमारे सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसी तरह से आप अपनी मेहनत जारी रखिए, मंजिल दूर नहीं है, आप ज़रूर सफल होंगे। हमेशा खुश रहिए, मस्त रहिए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, अपने आसपास सफाई रखिए। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।